हेलो ब्यूटिफुल पीपल हाव यूगाइस दूग वेल्कम बैक तो माइच चैनल तो कल शाव काफी अच्छा नीन आ गया पर कल मैंने एक वीडियो देखा था बाइकर रिंचिन का बाई कुलू साइट इना पानी इतना ज्यादा भर गिया है यार जो ब्यास रिवर है वह म लगाता तो मतलब आज वाश आउट हो जाता मतलब अभी मैं आप लोगों को एक वीडियो दिखाता हूं वीडियो देखिए कुलू और दोबी साइट तो बाब मतलब पानी का लेवल है ना इतना हाई हो गया ना तो अभी कुछ भी हो सकता है वाई बट मैं तो नकल निकल तो मैं अभी बीर पहुंच चुका हूं तो अभी मैं सोच रहा हो कि थोड़े देर बात है ना अभी निकल जाओ धरम शाला के लिए वेदर क्या बूलो यार जब निकलता हूं उस तरह पानी गिरते रहता है कल पूरा दिन पानी गिरते रहा ने तो बीमार पढ़ने और खाना अच्छा खाया इसके वज़े साब मैं सही हूं तो अभी मैं सोच रहा हूं निकल जाओं बट यह वैदर जो है ना पानी गिरते रहना मज़ा नहीं आता है या पूरा कप्रा बिग जाता है तो अब ही सोच रहा हूं थोरा वेट करो मतब एक गंटा वेट करूंगा थ है तो आप लोग यह वीडियो देखिए और थोरा सा प्रे कीजिए मतब जो कुलू का विछ टिबनी विलेज में शायद पानी बहुत जादा आ चुका है मतब इसके लिए कि यार कुछ ना हो बै कुछ ना हो बै कुछ भी हो सकता है कुछ ना हो इसके लिए करिए और अब मैं ब्रेक्फॉस्स के लिए सोच रहा हूँ अब मैं कहां पर रह रहा हूँ आप लोगों दिखाता हूँ जो बीर में ना जो तुबैरिन हेल्ट केर सेंटर है ना उसके पास में एक जिम जिम बोलने वाला एक छो होटल है वहां पर स्टे कर रहा हूँ काफी सुंदर है यार मैं आप लोगों दिखाता हूँ चलिए तो यह मोनस्ट्री का होटल होगे रहे लग रहा है तो बहुत सुंदर है यार अंदर आप देख सकते हैं जो मेरा वाइस से सब एको कर रहा है और यह सब रूम है एक दू तीन चार पांच छे साथ पूरा रूम में मेरा रू अब ़ोगों को नहीं दिखा सकता है बट आप लोगों को रास्ते में जाते से में आप लोगों को दिखाते रहiphना है सीन और सुंदर सुंदर शीन तो भी ब्रेक्वस्था को जाते हैं उसके क्वां के खाय क्वा राइक है किसे रहां की साथ द्भाद को और की समय अब जपिंगे चैटा कि रहें sih लगी है। करें समय के लिए यो द्भाद मान कांव Vous टीखान लिए अब ह् ना झाल भुट हो लोगे बंदधाने ऐसे ना इधान आ ये निचर अब रेस्क्यू टीम आ रहे हैं तो यलो और ने रहा है मैं पदनीलोग नहीं नहीं का आ जो प्राइछाव टाइए अग्या अज़िया निचर पानी अब चुछ आएल अगारेव किया रहे हैं आ रहे हैं त सब्सक्राइब करते हैं तो मैं आप लोगों करना चाहते हैं तो मैं आप लोग को एक रेकमेंड करना चाहते हूं कि बारिश काफी तेज है और कुछ भी हो सकता है ले इसलाइद वह कहरा रभ वह सबसे अच्छा क्या है कि आप थोड़ा एक दो दिन के लिए न पॉस्पोन कर दिजिए वह अभी बाहर अभी भी पानी गिर रहा है यार बाहर भी नहीं जा सकते अभी रूम में बैठना पर र बाहर बाहर तो पानी अभी गिर अब क्या करें भाई ऑप्शनी नहीं तो दहां से धना पर यह होई है कि अब निकलने वाला हूं क्योंकि बारिश जो है वह थमनी का नाम नहीं ले रहा है उसके उपर रहना वैदर फोरकास्स दिखा रहा है कि और मुस्ट चार-पांच दिर वैसे पानी गिरेगा बोल रहा है को कल सुखा के रखा था यार कुछ भी निसुखा यार पुरा अब यह टी-शेट पेंड लिया और यहां पर शोट पेंड पेंड लिया तो बैक यहां पर पुरा पैक कर दिया और जो कपरा निसुखा था वो पुरा इसमें डाल दिया हलो गाइस तो में रेडी हो चुका हूँ अब देख सकते हैं रेंड कोट पेन लिया है और यहां पर बाइक रेडी है सामान सब इसके अंदर डाल दिया और याभी भी रेंफोल हो रहा है चार-पांच दिन तो वैसे दिखा रहा है हलो गाइस तो अभी मैं दरमशारा पहुंच चुका हूँ तो अभी ओल्मोस मेरे को लगे थे दो गंटे मतब बीव से यहां तक के लिए तो अभी मेरे को जाना है आपड़ी सीवी तो उसका परमिशन लेते हैं छुपी के लिए तो मेरे को जाना है उसको लेके मतब और मैगल लेके आए तो दोनों ही खराब हो चुके हैं तो अभी मेरे को शॉर्टन हो गयादा लेना पड़ेगा तो मैं गॉर्ड गाइस देखो चेक आउट इस पानी कैसा हो गया बाई रोगे चेक आउस दीस का है कसम से यार देखो मतान का साम में पानी पानी वो नीचे पीलर ते सब ओपर से चुपा है क्रेंड खुपर ओमाइब आपने किलो नहीं है रात बारिश होते रहे देखो समान सबेना हम लेगे जा रहा है गर से ना अंदर स्कूल गंदर में के लिए कसम से यारी ना खटना को देखना में पानी ओमाइब नेचे जो ग्रेंड हो पानी नीचे सब्सक्राइब देखना में आपने के लिए किसम से यार इतना गतना गया है वह बंदा था कि जहां बोलो आपको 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 अपना जो नदी के सामें जो कर रहे हैं उन्हें समान सब निगल किना बाहर रुक रहे हैं बहुत देंजर है भई नीचे तो पूरा निचे हो सब्सक्राइब गराशा बश कर दो देंजर है आप्ने बासे जरी बासे सब्सक्राइब अबसे में बने नृ आपको अब ना आपको ने की अब पर तह पाल तो आब है लेकर रिंचेंग का एक वीडियो देखा बाई आग से आफसू निकल रहे है यार यह टिपेडन कॉलर नी या आसपास जो बियास रिवर की आसपास कुलू के आसपास जो भी तैस नेस हुआ है यह पानी की वज़े से दो दिन कंटिन्यू पानी गीरा था उसकी वज़े से न बहुत से घर वगेरे बिखर गए हैं और साथ में गारी वगेरा भी बियास रिवर लेके गए हैं अब यह नेचुर डिजास्टर हम क्या मतलब कुछ भी नहीं कर सकते हैं कुलू आसपास में तो बहुत ज़्यादा डेस्ट्रॉक्शन हो गया है और अभी मेरे को सुने में कि मनाली में भी जो बस्टॉब है वो पूरा चला गया है बोल रहा है जब मैं तो पहुंच गया यहां पर दरमशाला पहुंच गया हूं बट वहां कुलू में तो तेसनेस हो चुका है भाई इतना जादा नेचुरल डिजास्टर हो रहे हैं हिमाचल में क्या बताऊं भाई अभी जो मैंने तीबिदी कोलनी और जो इंडिन जो उसकी रिवर की आसपास बैठ रहे हैं उनों घर बिछरते हुए मैं देख रहा था आख से आशू निकल रहे हैं बई सही में अब प्रे करना बनता है बई सब ही प्रे करो यार रोमिंग जांस फैमिली ओल अल अवर दर वोल जो हुमिन सब आदमी प्रे करो यार कुलू में जो ऐसे हाथ से हुए है तो अभी मैं भाई से मिलने जा रहा हूं क्योंकि आज संडे है जल्दी नहीं जाओंगो तो लेट हो जाएंगे कौन आगया है खंडे अब सब्सक्राइब कर दो जो और है हलो बीटिफुल पीपल्स तो अभी मेरे सामने कौन बैठे है यहां पर मेरा भाई जो बैठे है यहां पर अब इनको मिलने के लिए मैंने 200 किलोमेटर पार किया वहीं और यहां पर देखो मैंने दूसरा टीशन प कापि इतना ज़्यादा बारिश गिर रहा है अब इसको मैं अभी कॉफी हास लेकि आदब कॉफी पिलाने के लिए अभी उसका बाद अभी क्यासी खाना है बोल आपके अपी खाने जाएंगे तो कैसा रहा भाई सप्रास कैसा रहा है बताव फेस बहुत अच्छा था मतब म सब्सक्राइब तो अभी इसको बड़े के लिए मतलब एडवांस पर मैं बोलना चाहता है अभी मेरो में इसको खेलाने लेकर जाने वाला हूं तो मेरा बहन तो बोला कि तुम कैसे आखेला जा रहे हो बोलके बट क्या कर सकते हैं और अब तो क्लास 10 में हैं तो अच्छा परह करना पड़ेगा है ना और नेक्स येर अम लोग देखेंगे मतलब तुमको क्या गिप देना है अभी हम लोग निकलने वाले हैं के लिए मैक्स मॉल रहा मैक्सिमस मॉल में तो अभी थोरा सा पाणी रेंफोल कम हुआ है दरमशाला में तो आपको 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 ना दरमशाला का नियजारा दिखाएंगे एक बार दिखाएंगे तो कितना सुन्दर लग रहा है यार है एवें जैसे लाएं है पूरा है ना क्लाउड से बढ़ा हुआ बहुत ही सुन्दर और अभी हम और में और मेरा भाय दोनों है ना केवसी खा चुके हैं आप डॉमिनोस खाने जाने वाले मतब पेट भर के खाएंगे उसका बाद में वापस निकल जाएंगा अब इसको सप्राइज मिला है मैं आ गया यहां पर अब इमोशन तो नहीं होने वाला तो में इसको खिला खिला की इमोशनल बनाने वाला चलो गाइस चलते हैं अब लास्ट टार्म डॉमिनोस खाते हुए इसके बाद हम लोग सीधा अपटी सीवी निकल जाएंगे अब इसको हजार रुपे दे दिया मेरे गिप्ट में और साथ में और तो अब निकलना पड़ेगा मेरे को 45 मिनिस बागी है आप अटी सीवी पहुंचना है और लॉसार में मिलेंगे निव यर में ठीक है तो अब पराई करना वही है ना बोर्ड एक्जाम है ठीक है तो मेरे को आज शाम को मैंकलोड घंश रहना पड़ेगा इसका बाद मैं कल ठीक है गाइस तो स्केट तून तो अभी मेरे को पेट बुजा करना है तो आपको मिलते है थोड़े देर बाद ये दरमसारा को वादियो देखके मेरे को से गाना यादा है और क्या है कि इन वादियो हूना प्रतेलाट हलो गाइस तुम्हें भाई को छोड़नी गया था पटे से भी और बहुत खुश हो गया बोला कि यार भाई तू इतना दूर से मत आया कर भाई इतना दूर से आ रहेगा तू अकेला आएगा तो प्रॉब्लम हो जाएगा क्योंकि भाई को अगयरा खराब हो गया तुमको तो वह तो सप्राइस हो गया मेरे को बोल रहा था कि यार भाई तू यार मज़ा आ गया बोल रहा था और आम दोनों बहुत खाये पीए तो गाईस ऐसे लाइफ में सम्टराइम से ना सप्राइसिंग आपको अपना भाई को विजिट करना चाहिए और भाई से मिलना मतब पेसे होने की कारण बटवारा हो जाता है भाई की दोर की बीच में बट ऐसे नहीं होना चाहिए एक ही खून का भाई है ना तो दोनों है ना थोड़ा थोड़ा कुछ बोलेगा तो सेन कर लेना चाहिए और सबसे अच्छा चीज़ लाइप में ना देखो अभी बाई दोस होने से बीच में एक बहन होना भी बहुत जरूरी है ठीक है तो गाइस अभी चलता हूं अभी मेरे को खाना खाने जाना है और गाइस आज बहुत दुखत कहान मतब मैंने इस्टा स्टोरी देखा बाइकर रिंचन का उन्होंने वीडियो शेर किया है और बाइकर में आपकी इंस्टा स्टोरी से मैं डाल रहा हूं और आज सब को सब को बोलना चाहता हूं कि प्लीस प्रे कीजिए कुलू मनाली आसपास के जो टाउन है वहां पर बहुत हलत खराब है हमको दूआ की जरूरत थे में दूआ की जरूरत अभी मैं वापस जा रहा हूं कुलू के ले कल रवाना हो जाओंगा तो गाइस मिलते हैं नेक्स व्लोग में टाटा बाई बाई थेंक यू और अमी जम्स को यार प्लीस लाइक तो करो यार शेयर करो यार थेंक यू सो मच बाई